इस वीडियो में हम कुछ प्रश्न हल करते हैं जिनमें हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों की सर्वसमिकाओं यानी कि आइडेंटिटीज़ का उपयोग करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है sine of sine inverse one by five plus cos inverse x is equal to one है। तो हमें यहाँ पर x का मान ज्ञात करना है। अब इस प्रश्न को हल करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? हम देख सकते हैं कि प्रश्न में बराबर के चिन्ह से पहले साइन फलन है, तो यदि हम बराबर के दूसरी तरफ भी कोई साइन फलन बना लें तो हम दोनों पक्षों की तुलना करके प्रश्न में कोष्टक के भीतर वाले इस भाग को कोई मान दे सकते हैं। अब हम जानते हैं कि साइन 90 डिग्री यानी कि साइन पाई बाई टू का मान एक होता है, इसलिए हम दूसरे भाग में एक के स्थान पर साइन पाई बाई टू लिख सकते हैं, यानी ये हो जाएगा sine of sine inverse one by five plus cos inverse x is equal to sine pi by two. अब यदि हम दोनों पक्षों की तुलना करें तो हमें मिलता है sine inverse one by five plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। अब हम एक सर्वसमिका का उपयोग कर सकते हैं। इस सर्वसमिका के अनुसार sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two होता है, यानी हम पाई बाई टू के स्थान पर sine inverse x plus cos inverse x लिख सकते हैं। तो हमारा प्रश्न क्या होगा? ये हो जाएगा sine inverse one by five plus cos inverse x is equal to sine inverse x plus cos inverse x. अब इसे यदि आगे हम हल करें तो यहाँ पर कॉस इनवर्स एक्स से हम कॉस इनवर्स एक्स को कैंसिल कर सकते हैं, यानी हमें sine inverse one by five is equal to sine inverse x मिलेगा। यहाँ यदि हम दोनों पक्षों की तुलना करें तो हमें x का मान मिल जाएगा, यानी कि x बराबर एक बटा पाँच है। तो इस प्रकार हमने इस सर्वसमिका का उपयोग करके इस प्रश्न को हल कर लिया। आइए एक और प्रश्न हल करते हैं। मान लीजिए कि हमारा प्रश्न है tan inverse x by y minus tan inverse x minus y by x plus y is equal to pi by a. यहाँ हमें a का मान ज्ञात करना है। अब इस प्रश्न को हल करने के लिए भी हम एक सर्वसमिका का उपयोग कर सकते हैं। हम जानते हैं कि tan inverse x minus tan inverse y is equal to tan inverse x minus y by one plus x y होता है। इस सर्वसमिका का उपयोग करने के लिए हमें प्रश्न में कुछ परिवर्तन करना होगा। तो हम क्या परिवर्तन कर सकते हैं? हम प्रश्न के इस दूसरे पद यानी कि tan inverse x minus y by x plus y, इसमें थोड़ा परिवर्तन कर सकते हैं, यानी इसे हम लिख सकते हैं tan inverse x by y minus one by x by y plus one. या हम इसे थोड़ा सा चेंज करें तो यहाँ जो नीचे x by y plus one है, इसके दोनों पदों को स्थान बदल के हम ऐसे भी लिख सकते हैं one plus x by y. तो ये जो हमें यहाँ दूसरा पद मिला है यह हमें सर्वसमिका के समान दिखाई दे रहा है, जिसमें यहाँ अंश में x के स्थान पर x बाई वाई है और y के स्थान पर एक है। यानी यदि हम इसमें सर्वसमिका का उपयोग करें तो हम इस पद को इस प्रकार लिख सकते हैं, यानी tan inverse x by y minus tan inverse one. ध्यान रहे कि यहाँ पर x के स्थान पर x बाई वाई है और y के स्थान पर वन है, इसलिए हमें ये दूसरा पद इस तरह से मिलता है। इस प्रकार यह हमारे व्यंजक का दूसरा पद है, यानी हम व्यंजक में इस पद को रख दें तो हमारा व्यंजक क्या हो जाएगा, ये होगा tan inverse x by y minus, और ये दूसरा पद कोष्टक में आ जाएगा क्योंकि यहाँ पर ऋण का निशान है, तो ये हो जाएगा tan inverse x by y minus tan inverse one is equal to pi by a. इसे आगे हल करने पर हम ये tan inverse x by y और इस tan inverse x by y को कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर ये ऋण में है और ये धन में है, यानी हमें मिल जाएगा tan inverse one is equal to pi by a. अब हम जानते हैं कि tan इनवर्स वन का मान पाई बाई फोर यानी फोर्टी फाइव डिग्री होता है, इसलिए हमें यहाँ पर जो मिला वो है पाई बाई फोर यानी forty five degree is equal to pi by a. अब इन दोनों की यदि हम तुलना करें तो a is equal to four होगा, तो इस प्रकार हमें a का मान यहाँ पर मिल जाता है। इस तरह से हम त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं का उपयोग करके प्रश्नों को हल कर सकते हैं।